योगी योगी रे देखो नमता रमता योगी आया पेदल चल्ली ते संतिघने रे जपते शिविकाना ओनाथ समुरदाय के योगी रे जाओ हम सब करते हैं तुम्हें बना अखील भारत वर्षिय बेश बारह पंथ अवदूत संप्रदाय नवनात जुंडी यात्रा जिसकी शुरुवात सिरिक्षेत्र ट्रयंबे केश्वर से कदली मठ तक विक्रम संबद दो हजार बहत्तर नो अगस्त नाग पंचमी की प्राताह कालिन पूजा अर्चना के बाद सिहन्स्त कुम्ब से प्रारंब हुई जो विक्रम संबद दो हजार तीयत्तर दिनांग प्रिय भक्त जनो उसी की अनुमोधना में हमारे सत्य सनातन हिंदू धर्म की परंपरा में कोई भी कारिय जिसकी शुरुवात की जाती है तो पहले कलश देवता की स्थापना करते हैं कहते हैं कलश का दूसरा नाम ही पात्र देव है और अवदूत नात संप्रदाय में इस हातों में लेकर जूंडी यात्रा की परंपरा द्वापर युग से चली आ रही है इस वर्ष सिंग कुम्च से प्रारम भूई जूंडी यात्रा में परंपुज प्रातह स्मरणिय संध्या वंदनिय समगर सत्य सनातन संस्क्रती के महानतम शलाका पुरुष के रूप में वर तपस्वी निर्मलाची महराच को ये यशस्वी राजपद दिये जाने की परमपरा में इस जुंड़ी यात्रा की शुरुआत हुई है जप तप की ना दर्शन शिव के पाई हो रिशिने दर्शन शिव के पाई हो रिवारन पाप भूमिको आज शिव जी के चरणा माही धान ओशिव के भक्तों का है जग में अमर नाम कदरी की ओर संख जाते सारी सिष्पी का खरने उठार कदरी की ओर नाख जाते एक समय की बात भगवान विश्णू अवतारी परशुराम जी अपनी तपसरिया में लीन थे पीछे कुछ यदुबंशी राजाओं ने घोर अन्याय करना शुरू कर दिया अन्य प्रजा के अलावा रिशी मुनियों के आश्रमों को भी लूटना उनकी गायों को भगा देना और इसी तरह की यातनाई देना आम बात बन गई इस प्रताड़ना से बचने के लिए वे हमेशा रिशी मुनिय भक्त भाविक शंकर भगवान की चरण में गए उन्होंने अपना दुख निवारन करने की गुहार लगई इसी बीच यदुवंशी राजाओं ने परशुराम के पिता स्री जम दगनी माता रेनु का को भी यातनाई देकर उनका अपमान कर दिया इस बात की भनक तपस्चरिया में बैठे परशुराम जी को पड़ी तो वे क्रोधित होकर निकल पड़े और यदुवंशीों को दंदिट करने लगे उदर रिशी मुनियों की गुहार सुनकर भगवान शंकर ने तभी परशुराम को दर्शन देकर यह आदेश दिया कि धर्म की रक्षा के लिए उन अकर्मी राजाओं को दंद दो यों कहकर भगवान शंकर ने उन्हें एक विशाल धनुष थमा दिया परशुराम जी ने शिव आज्या को शिरुवधारे कर उन अकर्मी यदुवंशियों का विनाश कर धनुष वापस शिव जी को देने के लिए रवाना हुए तब भगवान शंकर ने कहा हे मुनिवर ये धनुष आप राजा जनक को सौप दो जो आगे चलकर इस धनुष के म परशुराम जी ने वो दनुष राजा जनक को सौप दिया इसी परंपरा में आगे चलते हैं तो लगता है कि उस महान कारी में सीता स्वेंबर के समय राजा राम जी के हातों उस धनुष का तूटना और फिर वहाँ पहुँचकर परशुराम जी का क्रोधित होना राजा रा परशुराम जी के अंतर में समायवा क्रोध और अंतर में समाय हुई जितनी भी ताम सिखता थी वो सारी उनके मन से समाप्त होती है परशुराम जी के मन में यदुबंशी राजाओं की हत्याय हुई इस बात का बहुत बड़ा पस्चा ताप हुआ तब परशुराम जी ने भगवान शंकर के सम्मुख मनोवेदना उजागर की और इस पाप से प्रायश्चीत का उपाय पूछा तब भगवान शंकर ने उन्हें कलश बात्र दे कर कहा हे मुनिवर आप त्रयम्ब केश्वक छित्र के कोलागड परवत की अनुपान शिला पर जाओ जहां पर गुरु गोरक नाज जी आपको प्रायश्चीत का उपाय बताएंगे इस प्रकार से परशुराम जी ने अपनी सारी जीती हुई जमीन प्रत्वी राजा कश्यब को दे दी और स्वैम भगवान के आदेश को स्विकार करके और शंकर भगवान की आग्या लेकर गुरु गोरक नाज जी के पास पहुँचते हैं और वहीं से आदेश लेकर के और पांच शिला से मेंगलोर तक पैदल चलते हुए समुद्र के किनारे कदरीवन पहुचते हैं समुद्र किनारे भूमी का अंत देखकर परशुराम जी ने जल समादी की धारना ली और शिव आदेश को मानकर समुद्र में प्रवेश करने लगे जोजयों वे समुद्र की तरफ बढ़ते समुद्र त्योंत्यों आगे बढ़ता गया इस तरह वहाँ पर बारा कोश की भूमी उजागर हो वही पर आपने उस पात्रदेव की स्थापना की कलश देव की स्थापना की और योग माला में बैठ करके तपस्चरिया करने लगे सच है परशुराम बाबा ने कदली बन में बारा कोश समुद्र को लांग कर उस पवित्र तम जब तप ध्यान योग और साधना से युक्त भूमी की तलाश की और तपस्चरिया के माद्यम से ये सिद्ध किया कि योगी बनकर योग से स्वेम को पहचान और जब करता रहे ओमकार का धर प्रभू का ध्यान पार हो जाएगा जगत से जो बाजी मार ली और जीता वही रहा है जिसने बेक की साधना धार ली बारा बारा वर्शों तक तपस्चरिया करने के पस्चात उनको भगवान शिव ने ओस के रूप में दर्शन दिये और वो ही आगे चलकर मंजुनाथ महादेव कहलाए तब वही पर एक आश्रम बनाकर परशुराम बाबा रहने लगे कालांतर में वही आश्रम चरण कदरी धाम यानि कदरी मठ के नाम से जाना जाने लगा शिव ने आदे शिकीरा परशुराम जी को रिशिव ररीती चलाई हो तब रिशिव ररीती चलाई कदरी में जब जप तप की ना दर्शन शिव के पाई हो रिशिने दर्शन शिव के पाई निवारन पाप भूमि को आज शिव जी के चरणा माही धान निवारन पाप भूमि को आज शिव जी के चरणा माही धान ओ शिव के भक्तों का है जग में अमर नाम गदरी की ओर संज्ट जान परंपरा तो ये कहती है कि गुरुक गोरक नाच जी की इस यशस्वी परंपरा में मचंदर नाच जी महराज भी पैदल चलकर अखिल भारतिय अवदू नात संप्रदा की राजदानी के रूप में कद्री वंट पधारे यहाँ पर बारा वर्षों में एक बार नात संप्रदाय के सर्वगुन संपन योग्य साधू को राजा बनाया जाता है गद बाराह वर्षों पहले यहाँ के राजा संध्यानाच जी महराज पीपलिया कला से थे और वर्तमान में परंपुझ एक हजार आठ ब्रम्मिलीन पीर जी शांतिनाची महराज सिरे मंदिर बेरुव खड़ा जालोर के सिश्य कमलनाची के अंतेवासी तरुन तपस्वी निर्मल स्वभावी निर्मलनाची महराज को यह यशस्वी राजा का पद साथ मार्च दोहजार सोला महाश्यवरात्री के मंगल में अवसर पर अउधूत योगियों की पावन परंपरा में उनका राज्या भी शेक हुआ इस प्रकार इस जुन्डी यात्रा की सीडी जिसमें मायडभाशा राजस्थानी के जाने माने भजनों को लेकर स्री जुरावर सिंग्जी राजपुरूई अर्थंडी ने जिसकी रचना की है बजनों को अपनी सुमधूर आवाज के साथ राजस्थान के सुप्रसिद रास्टवादी गायक सीवान प्रकाश जी माली बालोत्रा वालों ने इसे सुरों में पिरोया है और नगर नगर डगर डगर पहाडों परवतों पत्रीले रास्तों और जुंडियों के बीच इस जुंडी यात्रा के संग पैदल चलते हुए हजारो हजारो अउधूत योगियों की उपस्तिती में इस सीड़ी को बहुती सुन्दर सरस बना करके और जीवन्त बना करके इस जिरी जवाराराम जी प्रजापत आकाश स्टूडियो जालोर और आवाश आप तक सोनी साउंड जालोर ने पहुंचाई है इतिहास की आँखों में तस्वीर हमारी हो और राजा हो ऐसा की प्रजाबी आभारी हो मठ को महकाने का ये मौका आगया है तो राजा की पद्वी भी कल्यान कारी हो कल्यान कारी हो ऐसे राजा के रूप में राजा निर्मलनाची महराच के बारे में हम क्या कहें निर्मलनाथ जी आपके सैयम की हकीकत क्या होगी राजा निर्मल नाथ जी आपके सैयम की कीमत क्या होगी पूरे कदली वन को महका रहे हो और हकीकत क्या होगी यह तो हर रात की तारी की देती है पयाम उजालों का जिस संत पे दुनिया नाज करे उस राजा की कीमत क्या होगी उठो लक्ष पर निर्मल नात जी कदली वन प्रस्थान करो और बुला रहे हैं गोरख नात जी राजा पद स्वीकार करो अटल रहे तो विजे गान इतिहास तुमारे गाएगा और राजा निर्मल नात आपका नाम अमर हो जाएगा अमर नाम की इस यात्रा में चल पड़े इस अवदूत योगी के बारे में और क्या कहें अरे वफा से प्यार का इजहार किया करते हैं जुन्डी यात्रा से पैदल जो विहार किया करते हैं हम हैं लोग क्या नवनात चौरासी सिद भी निर्मल नात जी राजा को नमशकार किया करते हैं ऐसे युवा संत और राजा निर्मल नाची महराच बहुत निर्मल स्वभाव के धनी धर्ती का सीना चीरो तो उरवरता बढ़ जाएगी नीती का निर्मान करो उजवलता बढ़ जाएगी गुरु गोरक का वचन बुलाता और उपदेश पुकार रहा है और राजा की पद्वी पे देखो निर्मल संत पुकार रहा है निर्मल संत पुकार रहा है ऐसी निर्मल योग साधना के बल पर जीवन में एक बात का ध्यान रखा और उस बात को योग के माद्यम से गुरुआं की परंपरा को आगे बढ़ाने के लिए जालोर की पुन्य भुमी से चल कर ये फकीर ये संत ये सिद्ध ये योगी ये अवधूत राजा के रूप में मेंगलोर के कदलीवन पे आ पहुँचा है सच है योग साधना करके जिसने जीवन सफल बनाया है उसकी जीवन यात्रा में राजा का पत पाया है राजा का पत पाया है बोलिए राजा निर्मल ना परची महराज की जय हो आदेश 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 आदेश